गीता एक गरीब लड़की है वह बेन माबाब की बेटी है इसलिए उसकी सास और उसका पती उसे जादा कुछ नहीं की ता गीता की घर में गीता की ही चलती थी, वो जो कहती थी उसकी सास और उसका पती बीना कुछ कहें माल लेता था, क्योंकि वो एक बीन माबाग की बेटी थी और उसने शादी से पहले बोर दुख दर भी सहा था, गीता घर का कोई काम नहीं करती थी, उसके घर का सारा काम उसका प रोजबहार ना जाए या घर का काम उसका पती और उसके सास लेते थी लेकिन एक दिन उसके पती को उसकी सास ने कहा कि बेटा गीता को ना रोको तोको उसको समझाओ कि इस तरह रोजबहार जाना सहीं नहीं होगा हाँ वो बाहर जा सकती पर वो अगर कभी कबर जाए तो ठीक है लेकिन अगर वो इस तरह रोज बाहर जाएगी तो हमारे समाज के लोग क्या कहेंगे ये सब सुनके गीता का पती बहुत परिशान हैने लगा उसे समझ ही नहीं आता था कि वो करे तो क्या करे अगर वो गीता को कुछ कहता था तो गीता नाराज हो जाती उसे समझ ही नहीं आता कि वो करे तो क्या करे वो गीता को कुछ ज़्यादा बोल भी नहीं सकता था और वो नहीं मा के बाट ताल सकता था इसी तरह गीता रोज अपने ससुरार वालों को कुछ न कुछ कहती रहती घर में कुछ भी करना हो गीता की ही चलती थी वो अपनी पती और अपनी सासु को बहुत बाते सुनाती थी अगर उनसे कोई काम ठीक से नहीं होता तो भी वे उन्हें डाट लगाती थी फिर भी उसका पती और उसकी सास चुप चाप उसके सारी बाते सुनते रहते थे ये सोच कर कि कभी न कभी गीता को एहसास होगा कि वो जो वेवार करती है वो सही नहीं है हम उसे लाड़ प्यार करने हैं इसका मतलब ये नहीं कि वो हवा में उड़ने लगे पर ये बात कभी उसके सहसू ने और उसके पती ने उसके मुँपन नहीं गई उन्हें सिर्फ इसी बात का विश्वास था कि कभी न कभी उसे इस चीज का एहसास होगा एक दिन ऐसे ही गिता अपनी सहेली रस्मिर से मिलने जाती है वो दोनों काफी दिनों के बाद मिलती है रस्मिर उसको सारी बाते बताती है कि कैसे उसकी सहसू उस पर अत्याचार करती है और उसका पती भी उसकी सास की मदद करता है उसे कुछ नहीं कहता उसकी सास उसके पती को उसकी खिलाब भड़काती भी रहती है वो चाहे कितना भी काम कर ले, कितनी भी अच्छे तरीके से घर की सारी सापसफाई करे, सारा काम करे, फिर भी उसके सासू उसमें नौकजुक निकाली देती थी, और उसका पती भी उसके माह का साथ देता था, जब ये बात रश्मी ने गीता को बताई, तो गीता को एहसास वो तो अपने पती और अपने सासू के साथ इतना बुरा वेवार करती है, घर का कोई काम नहीं करती, फिर भी उसके सासू और उसका पती उसे कुछ नहीं कहता, वो उन्हें बार बार चोटी चोटी चीजों के लिए हजारों बाते सुनाती है, फिर भी उसके सासू ने उसे कितना गलत किया तब उसकी सास उसे कहती है कि बेटा रोव मत हमें विश्वास था कि तुम्हें एक ना एक दिन अपनी गलती का एहसास हो गया बस यही बड़ी बात है अब हम सब साथ मिलकर हसी खुशी रहेंगे तुम बिल्कुल शोक मत मनाओ क्योंकि हमें पूरा भरोसा था कि तुम्हें कच्छी लड़की हो और तुम्हें एक ना एक दिन अपनी गलती का एहसास जरूर होगा इसके बाद गीता और उसका परिवार साथ मिलकर हसी खुशी रहने लगा वो सब मिलकर सार काम करते और हसी कुशी जीवन यापन करते अगर आपको